तो दोस्तों, बीते दिन बिहार पैरामेडिकल परीक्षा 2022 का एडमिट कार्ड वेबसाइट पर अपलोड न होने के कारण बहुत सारे स्टूडेंट्स जो इस वक्त कन्फ्यूजन में है कि क्या उनका जो है एग्जाम का डेट है उसको फिर से इम्प्रूव किया गया है, मतलब कि उसका जो फिर से एग्जाम डेट जो है क्या डिले कर दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार पैरामेडिकल परीक्षा 2022 के बारे में। तो दोस्तों, आप वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा ताकि आपका पूरा डाउट जो है इस वीडियो के तहत पूरा हम क्लियर करने का प्रयास करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं बिना समय को गवाए हुए। तो दोस्तों, हम आपको बतला दें कि इस वक्त जो है बिहार पैरामेडिकल परीक्षा 2022 से जो रिलेटेड जो अपडेट्स हैं आपको हम इस वीडियो के थ्रू जो शेयर करने वाले हैं। फिर भी यदि आपको कोई डाउट रह जाता है तो आपको डिस्क्रिप्शन में हमारे ग्रुप यानी टेलीग्राम ग्रुप का जो आपको लिंक दे दिया जाएगा, आप उस लिंक से ज्वाइन होकर के आप अपना जो है डाउट हमारे ग्रुप के थ्रू भी आप क्लियर करवा सकते हैं। तो दोस्तों, हम आपको बतला दें कि इस वक्त हम बिहार पैरामेडिकल के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। इस वेबसाइट का लिंक भी हम अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहां से आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ जाइएगा। आपको जैसा पता होगा कि आप, अभी जो है हम लोग क्या देखने वाले हैं, तो बिहार पैरामेडिकल से जो रिलेटेड है कुछ अपडेट्स को देखने वाले हैं, जिससे कि आप लोग का जो है कन्फ्यूजन जो है क्लियर हो जाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं कि इस वेबसाइट पर जो है चार नंबर में देख सकते हैं नोटिफिकेशन में जो है यहाँ पर लगा दिया गया है, इसी पर आपको क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक जैसे ही कीजिएगा तो इससे जो रिगार्डिंग जो भी मैसेज होंगे आपके सामने में ओपन हो जाएगा। इस तरीके से देख सकते हैं कि अप्लाई ऑनलाइन और यहाँ पर जो दो नंबर में जो लगा दिया गया है इंपॉर्टेंट नोटिस, आपको इसी दो नंबर पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इससे रिलेटेड जो नोटिस है जो कि अपलोड यहाँ पर कर दिया गया है। थोड़ा सा हम जूम कर देते हैं ताकि आपको क्लियर जो है क्लियरली जो आपको दिखाई पड़े। अब उम्मीद करते हैं कि आपको स्पष्ट जो है दिखाई पड़ रहा होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नोटिस में क्या लगा दिया गया है। सबसे पहले तो आप हेडिंग देख सकते हैं कि बिहार संयुक्त प्रवेश परीक्षा, बिहार संयुक्त जो है प्रवेश परीक्षा प्रतियोगिता परीक्षा परिषद जो है यहाँ पर जो ऊपर में हेडिंग में लगा दिया गया है। इसमें अगर आप देखते हैं तो पूर्व निर्धारित तिथि और जो है पुनर्निर्धारित तिथि में जो कुछ बदलाव किए गए हैं। पहले जो था देख सकते हैं कि पहले के जो डेट्स थे और बाद में जो डेट्स को जो अपलोड कर दिया गया था कुछ चेंजिंग किए गए थे। हालांकि हम नीचे चलते हैं, आपको हम सबसे पहले एडमिट कार्ड से रिलेटेड जो है वो हम पहले आपको हम दिखला देते हैं। देख सकते हैं कि एडमिट कार्ड से जो रिलेटेड है क्या यहाँ पर दिखा हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि admit card uploading of online admit card का जो पहले जो डेट था वो सत्ताईस छः दो हज़ार बाईस था, इसको चेंज करके उनतीस छः दो हज़ार बाईस कर दिया है। मतलब कि बीते दिन एडमिट कार्ड अपलोड नहीं किया गया था क्योंकि एडमिट कार्ड का जो अपलोडिंग जो डेट था उसको चेंज कर दिया गया है, ठीक है। और एग्जामिनेशन का डेट में जो है देख सकते हैं कि पहले नौ सात दो हज़ार बाईस को पीई तथा पीपीई वालों का एग्जाम था, जिसको मॉडिफाई करते हुए नौ सात दो हज़ार बाईस, मतलब कि एग्जाम के डेट में जो है कोई भी बदलाव यहाँ पर नहीं किए गए हैं। आप यहाँ पर स्पष्ट रूप से जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स जो कन्फ्यूजन में थे कि उनका जो एग्जाम डेट है वो क्या मॉडिफाई किया गया है, क्या उनका जो है डिले किया गया है, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि किसी तरीके का कोई भी एग्जाम डेट में जो है कोई बदलाव नहीं किया गया है। यहाँ पर जो है तीन चार जो यहाँ पर नोटिस भी जो लगा दिए गए हैं, इसको मैं पहले आपको मैं पढ़ करके मैं क्लियर रूप से मैं दिखा देता हूँ कि यहाँ पर लगा क्या दिया गया है। वैसे अभ्यर्थी जो पूर्ण रूप से आवेदन भर चुके हैं परंतु किसी प्रकार की त्रुटि रह गई है तो वे अपने भरे हुए डाटा को दिए गए उपयुक्त कार्यक्रम, मतलब कि जो एडिटिंग का जो टाइम था वो तो अब मतलब कि क्लोज हो चुका है, तो इस, इसको पढ़ने से आपको कोई फायदा होने वाला नहीं है। नीचे देख सकते हैं कि dcece 2022 की परीक्षा दिनांक जो नौ सात दो हज़ार बाईस एवं दस सात दो हज़ार बाईस को आयोजित की जाएगी। मतलब कि परीक्षा में जो है कोई यहाँ पर जो बदलाव नहीं किए गए। एडमिट कार्ड दिनांक उनतीस छः दो हज़ार बाईस से परिषद के वेबसाइट से ऑनलाइन प्राप्त कर, कर किए जाएंगे। मतलब कि आज 28 तारीख यानी कल जो है आपका एडमिट कार्ड जो है इस वेबसाइट पे जो आपको अपलोड कर दिया जाएगा। नीचे में क्या लिख दिया गया है कि उपरोक्त जो है कि अतिरिक्त पूर्व प्रकाशित विज्ञापनों की अन्य सभी सूचनाएं शर्तें यथावत रहेंगी। मतलब कि जो भी और चीज़ जो इसमें इंक्लूड नहीं किए गए हैं, जो कि पहले से इन्फॉर्मेशन दे दिया गया था, वो सारी चीज़ें उसी तरीके से जो है संचालित की जाएंगी। और पांचवा जो है देख सकते हैं कि सभी संबंधित को, सभी संबंधित को जो है निर्देश दिया जाता है कि परीक्षा संबंधित अद्यतन जानकारी हेतु परिषद के वेबसाइट जो है B C E C board dot Bihar dot G O V dot in के संपर्क में रहने के लिए कहा गया है। परीक्षा नियंत्रक, मतलब कि सारी जानकारी जो है उसी तरीके से है, सिर्फ और सिर्फ जो है क्या यहाँ पर अभी जो फिलहाल की जो बात करें तो सिर्फ जो है एडमिट कार्ड का जो है डेट जो है वो चेंज कर दिया गया है। बाकी जो भी चीज़ें जो चेंज कर दी गई थी उन सारी चीज़ें जो है उन सारी टाइम से आप पास हो चुके हैं, तो उससे हमें कोई मतलब है नहीं। तो आप सभी का एडमिट कार्ड जो है कल से यानी डाउनलोड होना चालू हो जाएगा उनतीस छः दो हज़ार बाईस से, और एग्जाम का जो डेट है वो दस सात दो हज़ार बाईस ही रखा गया है, इसमें कोई चेंजिंग नहीं है। नौ तारीख होगा पीई तथा पीपी वालों का और दस तारीख होगा पीएम तथा पीएमएम वालों का। चलिए, सूचना यदि आपको अच्छा लगा होगा नोटिस तो हमारे वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा चैनल को, ताकि इस तरह के वीडियो हम आपके लिए हमेशा अपने चैनल पर अपलोड करते रहें। मिलते हैं इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।